इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ आप नोटिफिकेशन साउंड को कैसे चैंच कर सकते हैं सैमसंग गेलक्सी जेसेवन प्राइम में उसके बाद कस्टम आप कैसे सेट कर सकते हैं कस्टम नोटिफि केशन तो चली स्क्राइब करती हैं फस्सलिया आपको सेटिंग्स आपन करना है कि कम तो यहां से हम सेटिंग्स आपन कर लेते हैं कि उसके बाद आपको Simply एक बाउप्षान मिल जागा साउंड एल बाइब्चन को नोटिफिकाशन इसका अवक सेलाग्त करते नुथा को सेंतस्वार करों सको को साउंड को कि इसलेक्ट करें मतले मुलत को न सलाग़ घगत साउंड पर अगर आप custom set करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको file manager open करना होगा तो यहां पर आपको एक create करना है folder तो यहां पर हम create folder कर देते हैं, यहां पर आपको media लिखना है, after that इसके यह वाला media folder create हो गया है इसके अंदर आपको एक folder create करना है audio सब स्मॉल लेटर में आएगा कि आफ्रदेट इस पे क्लिक करना है और यह को फोल्डर करना है अपको एट नोटिफिकेशन्ज नोटिफिकेशन्ज एस आपके तेन क्रियेट आपके अपने फोल्डर कम्प्लीट हो गया है आपको यहाँ पर जिस भी sound को set करना है sound को copy paste करना है तो जैसे कि मैंने download किया है तो download वाले folder में search कर लेता हूँ ये वाला folder so directly file search कर लेता है just saying अभी download किया है just saying ये वाला है इसको आपको copy करके उसी folder में paste करना है तो पहले हम media search कर लेता है this is media इसके अंदर क्लिक किया audio पर क्लिक किया notifications पर क्लिक किया यहाँ पर paste कर दिया after that आपको again back हो जाना है and फिर से settings ओपन करके sounds and vibrations में जाकर आपको check करना है notification sound यहाँ पर देखिए just saying वाला आपको मिल गया है यह तो simply आप इसे कर सकते हैं this is very simple process so I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी इस वीडियो को like कर दीजे channel को subscribe कर लिजे because इस channel पर हम आपको technology से related बहुत सारी news लेकर आते रहते हैं per day so आपको technology से अगर update रहना है तो वीडियो के form में आपको updates मिल जाएंगे तो आप चैनल सब्सक्राइब कर लिजे और bell icon पर प्रेस कर लिजे ताकि आपको notifications मिल जाएंगे और इस वीडियो को like जरू किजेगा and comment भी किजेगा thank you for watching